फ्रेंड्स हम लोग आज सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपका differentiation का है और ये आपका एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर क्या दिया, y equal to tan inverse three x minus x cube, नीचे में क्या one minus three x square, ठीक है। और इसका आपको वैल्यू निकालना है, ठीक है, यानी कि D Y by D x निकालना है, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका आंसर क्या आता है। तो इस क्वेश्चन में अगर देखिए ध्यान से आप लोग यहाँ पर अगर x equal to tan theta put करिएगा, ठीक है, x equal to tan theta put करिएगा तो आपका ये टोटल एक फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। तब आप लोग ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ से थीटा इक्वल टू क्या निकल जाएगा हमारा, टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। थीटा इक्वल टू क्या आ जाएगा, टेन इनवर्स एक्स। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम, x equal to tan theta, अगर इसमें टेन थीटा पुट करेंगे तो ये क्या बन जाएगा आपका, ये टोटल बनेगा three tan theta minus tan cube theta, और नीचे क्या हो जाएगा आपका one minus three tan square theta, ठीक है। अब देखिए अब यहाँ से क्या होगा, ये इतना टोटल का फॉर्मूला क्या होता है, थ्री टेन थीटा, ठीक है, थ्री टेन थीटा, सॉरी इतना टोटल का फॉर्मूला क्या होता है, टेन थ्री थीटा होता है, ठीक है, टेन थ्री थीटा। तो अगर हम लोग यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो ये टोटल हमारा क्या बन जाएगा, y equal to tan inverse tan three theta, ठीक है, टेन थ्री थीटा। अब देखिए टेन टेन कट गया, बचा क्या आपके पास, y equal to three theta. अब यहाँ से इसका differentiation आप लोग इजीली कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर क्या किए थे हम, x equal to tan theta हुआ था तो theta equal to tan inverse x, तो अब यहाँ पर हम लोग इसको पुट कर देंगे, यानी कि y equal to three tan inverse x, ठीक है, y equal to three tan inverse x. अब इसका dy by D x निकाल सकते हैं आप लोग इजीली, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर अब इसका आप लोग dy by D x निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, d y by D x equal to क्या हो जाएगा, थ्री कांस्टेंट है तो बाहर, और टेन इनवर्स एक्स का differentiation क्या होता है, वन बाई वन प्लस, और टेन इनवर्स एक्स का differentiation क्या होता है, one by one plus x square. तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर पुट कर देंगे, यानी कि one by one plus x square. तो टोटल आपका फाइनली आंसर क्या आ जाएगा, three by one plus x square, ठीक है, ये आपका फाइनली आंसर, ठीक है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोगों को समझ में आएगा। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।